अगर आप लोग फेसबुक इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों को पता होगा, चाहे आपका फेसबुक प्रोफाइल हो या फिर आपका फेसबुक पेज हो, जैसे ही आपके 1000 जो फॉलोअर्स हैं वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे, या फिर आप कह सकते हैं आपके जैसे ही 1000 फ्रेंड्स कंप्लीट हो जाएंगे, तो आप यहाँ पे अपना जो स्टार वाला ऑप्शन है उसको आप सेटअप कर सकते हैं। यानी कि जिस किसी के भी 1000 फॉलोअर्स हो जाते हैं उसके बाद आप अपना जो अकाउंट है फेसबुक प्रोफाइल या फेसबुक पेज, उसमें आप मोनेटाइजेशन को लेकर आपका एक जो स्टार वाला ऑप्शन है वो आपका इनेबल हो जाता है। तो उसमें आपको अपना बैंक डिटेल वगैरह या आपको पूरा जो कंप्लीट है, यानी कि जो स्टार वाला ऑप्शन है वो आपको पूरा सेटअप करना होता है। तो देखिए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके पास भी स्टार वाला जो ऑप्शन है फेसबुक पेज या फेसबुक प्रोफाइल में, तो आपको कैसे करना है, पूरा हम आपको बताएंगे कैसे आपको पूरा जो सेटअप है स्टार वाला वो कंप्लीट कर सकते हैं। सारी जानकारी हम आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। सो प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा। देखिए मैं अब आपको बता दूं, आपका जो फेसबुक का जो सेटअप है स्टार वाला, उसके लिए आपको क्या-क्या जो डॉक्यूमेंट है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। देखिए सबसे पहले आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे अकाउंट नंबर की ज़रूरत पड़ेगी, और आपके पास एक पैन कार्ड भी होना चाहिए, तो आपको यहाँ पे पैन कार्ड भी देना पड़ेगा। साथ में आपको जो स्विफ्ट कोड है, यानी कि आउट ऑफ इंडिया से जो भी पेमेंट आएगा, इंटरनेशनल पेमेंट, उसके लिए आपको स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है। देखिए मैं आपको बता दूं, स्विफ्ट कोड आपका ब्रांच का नहीं है तो आपकी किसी भी बैंक में अकाउंट हो, स्टेट बैंक हो, एचडीएफसी हो, आईसीआईसीआई हो, पंजाब हो, किसी भी बैंक में आपका अकाउंट हो, उसकी जो मेन ब्रांच है उसका आप यहाँ पे जो स्विफ्ट कोड है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। क्योंकि देखिए जो बड़े-बड़े शहर हैं वहाँ पे तो आपको स्विफ्ट कोड मिल जाएगा, लेकिन जितने भी ग्रामीण एरिया है वहाँ पे स्विफ्ट कोड नहीं मिलता, तो वो अपने एरिया में नज़दीक में या बड़ी ब्रांच होती है उसका जो स्विफ्ट कोड है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैं आपको सीधा ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे, वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप अपना जो फेसबुक पेज है, फेसबुक प्रोफाइल है, उसमें जो स्टार वाला ऑप्शन है उसको आप सेटअप कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपको अपना मोबाइल ले लेना है, वहां पे आपको अपना जो फेसबुक है उसको ओपन कर लेना है। फेसबुक हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने देखिए ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है, देखिए ये वाला जो ऑप्शन है, इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका जो प्रोफेशनल डैशबोर्ड है वो आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और अगर आपका यहाँ से ये जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है तो आपको सेटिंग्स पे जाना होगा। यहाँ पे आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड देख सकते हैं, यहाँ से भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। जैसे ही ओपन करेंगे इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको आप थोड़ा सा नीचे करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मोनेटाइजेशन, इस पे आपको क्लिक कर देना है मोनेटाइजेशन पे, ठीक है। मोनेटाइजेशन पे आप क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे आपके सामने आ रहा है सेट करने के लिए उपलब्ध है स्टार। अपने फैंस को प्रेरित करें कि वे स्टार और गिफ्ट भेजकर आपको सपोर्ट करें, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको जो सेट करे हैं इस पे आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपको जो शुरू करे हैं उस पे क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पे आपसे कानूनी नाम, कानूनी सरनेम, जन्म तिथि और देश, यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है। अगर आपके नाम से अकाउंट नहीं है और आपके नाम से पैन कार्ड नहीं है तो आप अपने मम्मी पापा का, किसी का भी भाई बहन का यहाँ पे डाल सकते हैं, अगर उनके नाम से बैंक अकाउंट और उनके नाम से पैन कार्ड है तो। यहाँ पे अगर किसी का सिंगल नेम है तो आपको केवल कानूनी नाम डालना है, और अगर किसी का मुकेश कुमार शर्मा है तो मुकेश कुमार ऊपर डालना है, शर्मा आपको नीचे डालना है। और अगर किसी का डबल नेम है, जैसे कि मेरा सुशील कुमार है, तो मैं यहाँ पे जो कानूनी नाम है ऊपर वाले में, ठीक है, यहाँ पे अपना सुशील डालूंगा, नीचे वाले में कुमार डालूंगा। फिर नीचे आपको जो जन्मतिथि है वो डाल देनी है। फिर अपना जो देश है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, तो हम यहाँ पे इसको फिल कर देते हैं। ठीक है, तो मैंने जो पहला वाला स्टेप है उसको कंप्लीट कर दिया है। डेट ऑफ बर्थ आप सही तरीके से चेक कर लीजिएगा, अगर आप गलत डालेंगे तो आपको आगे चल के यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम यहाँ पे आगे बढ़े पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, सेकंड स्टेप में आपका जो देश है वो आपका देश आ जाएगा। फिर आपका बिजनेस का प्रकार, आपको क्या करना है, जो पहले वाला है इंडिविजुअल सोल प्रोप्राइटर्स, इस पे आपको क्लिक करना है और आगे बढ़े पे क्लिक कर देना है। फिर देखिए यहाँ पे जो नेम है वो आपका जाएगा, डेट ऑफ बर्थ वगैरह आपकी यहाँ पे आ जाएगी। फिर देखिए यहाँ पे अगर आपका कोई मिडिल नेम है तो आप यहाँ पे मिडिल नेम डाल सकते हैं। नीचे मुख्य पता और शहर, तो आपको यहाँ पे अपना जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ठीक है, एड्रेस हमने यहाँ पे डाल दिया है। फिर आपको शहर को सेलेक्ट करना है, फिर आपको राज्य, आपका पिन कोड और मोबाइल नंबर, फिर आपको इसको फिल कर देना है। यहाँ पे शहर डाल दिया है, राज्य डाल दिया है, पिन कोड डाल दिया है, मोबाइल नंबर डाल दिया है और नीचे ईमेल आईडी और पैन कार्ड भी आपको और डाल देना है, तो उसको भी हम यहाँ पे डाल देते हैं। ठीक है, ईमेल आईडी और जो पैन कार्ड नंबर है वो हमने यहाँ पे डाल दिया है। वैट और जीएसटी रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल है, आपको यहाँ पे डालने की इसकी कोई भी जरूरत नहीं है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे इस पे क्लिक कर देना है और आगे बढ़े इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं। पहला है बैंक अकाउंट, सेकंड है वायर ट्रांसफर, थर्ड है पेपाल अकाउंट लिंक। अगर आप पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना नेम डालना है, बैंक अकाउंट डालनी है, आईएफएससी कोड डालना है और आपका लिंक हो जाएगा। सेकंड वाला जो वायर ट्रांसफर, यहाँ पे आपको अपना नेम डालना है, अकाउंट नंबर डालना है और मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए, ठीक है, कि यहाँ पे आपको क्या क्या डालना है, क्योंकि वायर ट्रांसफर वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको स्विफ्ट कोड डालना पड़ेगा, लेकिन जो बैंक अकाउंट वाला है उसमें आपको कुछ भी यहाँ पे नहीं डालना पड़ेगा। देखिए मैंने आपको दिखा दिया है, यहाँ पे आपका देखो अपना नेम डालना है, स्विफ्ट कोड डालना है, बैंक अकाउंट डालना है और पेपाल, पेपाल को हमें यहाँ पे जरूरत नहीं है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो पहला वाला जो ऑप्शन है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं, बैंक ट्रांसफर वाला। तो आपको क्या करना, देखिए यहाँ पे आपका जो देश है वो देश आ जाएगा, करेंसी आपकी ऑटोमेटिक आईएनआर आ रही है।
कानूनी नेम आपको फर्स्ट नेम और यहाँ पे सरनेम है वो आपको यहाँ पे डाल लेना है। फिर नीचे आपको आईएफएससी कोड डालना है और यहाँ पे आपको अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो हम यहाँ पे इसको फिल कर देते हैं। नेम डाल दिया है, बैंक अकाउंट डाल दिया है और यहाँ पे जो आईएफएससी कोड है वो डाल दिया है। पे आउट करने का तरीका इस पर लिंक आपको कर देना है, ठीक है। यानी कि बैंक अकाउंट और आपका जो इंफॉर्मेशन है बेसिक वो आपके यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। फिर आपको टैक्स की जो जानकारी है उसको आपको यहाँ पे जोड़ना है, तो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। Tax is required access to your name and profile picture. यहाँ पे हो सकता है कई लोगों से यहाँ पे जो लॉगिन है वो यहाँ पे मांगा जाए, तो यानी कि आपको अगर फेसबुक का पासवर्ड और ईमेल आईडी नहीं मालूम है तो आप इस काम को नहीं कर पाएंगे। लेकिन कभी-कभी किसी केस में ये डायरेक्ट यहाँ पे हो जाता है, तो आपको फेसबुक का आपका जो पासवर्ड है और ईमेल आईडी है या मोबाइल नंबर है वो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आप तभी इस प्रोसेस को पूरे को कंप्लीट कर पाएंगे। तो हम यहाँ पे कंटिन्यू ऐसा अपना यहाँ पे जो है उसको कर देते हैं, ठीक है। फिर आपके सामने यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा होगा, what is your tax classification, individual, ठीक है। सेकंड वाला है are you a US citizen, क्या आप यूएस सिटीजन में रहते हैं, तो यहाँ पे आपको नो कर देना है। फिर नीचे वाला जो ऑप्शन है are you acting in a intermediary agent, यहाँ पे आपको नो कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं फिर आपके सामने एक और ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए what name I should enter, यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा। फिर आपकी जो सिटीजनशिप है वो किस कंट्री की है, तो यहाँ पे आपको इंडिया को सेलेक्ट कर लेना है। पैन नंबर आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। एड्रेस आपने अभी जो फिल किया था वही आपका यहाँ पे एड्रेस आ चुका है। फिर आपको इस पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। एड्रेस आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्क्रीन पे आपका पूरा जो एड्रेस है वो आपका आ जाएगा। फिर आपको नेक्स्ट पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने तीन ऑप्शन यहाँ पे मांगे गए हैं, आपको पहले वाले पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है। tax information आपकी पूरी फिल हो चुकी है, फिर आपको इसको नीचे कर देना है। यहाँ पे आपसे आई सर्टिफाई इस पे आपको टिक कर देना है। नीचे आपको अपना जो नेम है वो पूरा नेम आपको यहाँ पे डाल देना है। नेम डालने के बाद नीचे डेट आ जाएगी, आपको यहाँ पे जो नेक्स्ट है वो कर देना है, ठीक है। देखिए रिव्यू एंड सबमिट, आपके सामने पूरा आपका जो फॉर्म है वो फॉर्म आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे इसको स्क्रॉल सबमिट फॉर्म आपको कर देना है। अगर आपको लगता है कि आपने कोई गलती कर दी है तो आप यहाँ पे मेक चेंजेस पे फिर से जाके अपना यहाँ पे करेक्शन कर सकते हैं। एक बार सबमिट हो जाएगा फिर आप इसमें फिलहाल कुछ भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे, तो हम यहाँ पे सेव फॉर्म कर देते हैं, ठीक है। जो टैक्स प्रोफाइल है वो यहाँ पे your tax information is complete, यहाँ पे हमारी जो tax information है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आपको डन कर देना है, ठीक है। डन करने के बाद आपका जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। फिर से आपको यहाँ पे चले जाना है। आप ऊपर से भी जा सकते हैं प्रोफेशनल डैशबोर्ड में, या फिर आप यहाँ पे होम पे जाकर के आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे जा सकते हैं, ठीक है। आपको क्या करना होगा, इसको नीचे करना होगा, आपको मोनेटाइजेशन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, स्टार वाला जो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा इस पे आपको क्लिक कर देना है और आपका यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं जो डॉलर है वो आपका यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है, स्टार भी आपके यहाँ पे एक्टिवेट हो चुके हैं, यानी कि आपका जो स्टार वाला ऑप्शन है वो आपका सक्सेसफुल यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। आपके फ्रेंड्स है, आपके जो भी रील आप बनाएंगे उस पर जो भी कोई आपको अगर स्टार आप भेजना चाहेगा तो वो आपको यहाँ पे भेज सकता है। मिनिमम आप इसका जो बैलेंस है वो 25 डॉलर तक अपने अकाउंट में ले सकते हैं और जो वायर ट्रांसफर है सेकंड वाला जो ऑप्शन था उसमें आपको मिनिमम जो 100 डॉलर है वो आप यहाँ पे निकाल सकते हैं, यानी कि बैंक अकाउंट वाली जो इंफॉर्मेशन थी वो आपके लिए यहाँ पे बेस्ट है। तो यानी कि इसी तरीके से आप भी अपना फेसबुक का पेज हो चाहे प्रोफाइल हो, अगर आपको यहाँ पे अपना जो स्टार है उसको एक्टिवेट करना है या कंप्लीट करना है तो आप इस वीडियो को देख के यहाँ पे कर सकते हैं। हमने सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताया हुआ है। वीडियो देखने के बाद अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो, आपका कोई डाउट हो, आपको कुछ पूछना है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।